हालो फ्राइंस वेलकम टो नोका एंटर्टेन्मेंट हम आए हैं गुजर गोट फारम पर बकरा कमेटी अद्यक्स रमजान गुजर के फारम पर आए हैं यहां पर बिट्टर और बर्बरी गोट खरीदे वेब बेचे जाते हैं ओल इंडिया ट्रांस्पोर्ट एफ लेवल है सा हमार साथ ओना रहे अस्सलाम अलेक। रमजान भाई थोड़ आसा अपने फारम की लोकेशन बता दो बाकी सब तो आपको जानते ही हैं रोड़ा वाली गाम है रोड़ा वाली से 300 किलोमेटर है हम यह पंजाब बोडर पे रहते हैं दरसल बिट्टल ब्रेड का शों किसी जैसा कि जानते हैं और हनमानगड बड़े बकरों के लिए मश्यूर है यह किसी परीचे का मोताज आज हनमानगड नहीं है पिछले काफी सालों से लगातार यहां पर अच्छे-च्छे गोड़ निकाले गए हैं हमारे नामी बकरे अच्छे-च्छे गोड़ शो में बड़े माश्यला बड़ी हाइज अच्छी की है तो यह कंपेटिशन के बकरे भी सेल कर देते हैं अगर कदरदन होता तो कर देते हैं ठीक है शुरू करते हैं इस अंडू से लाओ इसको लंबा करो फ्रेंस कलर चेक करें माश्यला बड़ा खूबसूरत है डबा कलर है वाइट जाद लंबान बहुत अच्छी है अभी अंडू यह ना क्या वजन आएगा श्यांदार लंबान का फोर सेल है घर से कितरे में दोगे एक रेट सिंगल बताओ तो नहीं मैं सिंगल परसनल परसनल ठीक है आजो माश्यला बकरा चेक्रो फ्रेंस मिरको आती बाड़े में ना बकरा ब अटमोस्फिर के इसाब से माश्यला चमक मारेगा पीला डबा कलर माश्यला वह बहुत खूबसूरत है मैं कहा रहा हूं कैमरे में आता नहीं है बकरे को आके देखो ना पके घर जाएगा यह दिखाओ यार अब बिल्कुल बिल्कुल दो दांत पे अभी गैपी किया है दो दात का बच्चा माश्यला बहुत बहातरीन वजन के आएगा 65गी हाइट जिए चालीस इक तालीस हराम से ऐक तालीस इंच है और बहुत खूबसूरत बट्र आया माश्यला और यंग बच्चा है दो दांत में कितना होता है वह बहुत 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 पट्टी जालर बकरा ले लो भाई मेरे सब्सक्राइबर को बहुत पसंद आएगा जिसके भी घर जाएगा आप नोखा को याद रखोगे आदेने यह देखें आप क्या बात है गुलाबी वाशला लंबान चेक करो बहुत बहेतरी लंबान अच्छा फ्रेम मजबूत पैर खुबसूरती है ब पोडि वेट współ unions या पिस तरे का बकरा रखो माशला नग बड़ा जबर नग लाएं और मजबूत बढ़ आह उन्यां मीट परहलों कि बैस यह लगड़ा किस बमिया लगड़ा इकतियोव पालकर को ब्राद मुझी टो एक बाव बता अभी वजन कितना होगा इसका इसका 65 से 70 के जी बोडी वेट है पंच लगा के कुर्बानी तक रोके कितना टाइम है कुर्बानी में लगबग आईडिया से साथ महिने का आईडिया है आठ महिने के लगबग का आईडिया है क्या वजन की उमीदें है 110-120 केजी अराम से फ्रेम अच्छा इस बच्चे का तू माश्यल्ला है खिलाई पिलाई अच्छी करें जहें 100 प्रेसंट सोप से पार जाएगा खुद में दम होना जी 120 किलो भी वजन डाल से डाल से खिलाई पिलाई बच्चे में जगए बहुत है पानना अच्छा है बहुत हुप शूरत है जल्दी वेट करते हैं और आगे आगे मोसम भी ठंड है और हम सब अच्छे क layout बखिरें बनने लायक चीज़ा पालने लायक है बखिरालो पालो शौंक करो बिटल ब्रेड में आपको पता लगा क्या क्या quality होते है माशलबा पैरों का देखो स्पेस चेकरो लंबान च्बस चेकरो गरदन देखो आप मश्वाल्ण जो चीज़ी द पिछली बार कितना पैसा लग गया मैं यह नहीं पूछ रहा कितने आप मांग रहे हो कितना लग चुका है इसका इसका सार दर पर लग जया आपने दिया ही नहीं इस बकरे को तो केवल आपने खरीदना और खिलाई पिलाई करने बच्चा बनेगा जगह बहुत है इस बच्चे के अंदर खुब सूरती है नाक नकोडा है लंबा चैर है उंचे मत्थे का हम लोग बोलते हैं इसको बहुत श्यानतार है यह डिटेल क्या इसकी वजन क्या होगा वजन ए 60 कजी के अप्रोक्स बडी वेट है माशला 100 कजी कुर्बानित का राम से जाएगा उपर वाला इसके जिंदिक के से आयुँ है तो उनको सेट कर रहा है तो क्या बात है माशला ब्लैक इन वाइट क्या बात है गलापटी जालर कानों की लेंथ यह रबड जैसा बदने वाला वाकरा अच्छे नाक नकोडे का वाइट आइज में क्या पर है कि वजन करे वजन उठाने का लाए को पनने वाला बच्चा होगा अगर बजबूत होगा और पानना होगा तो खाएगा और वजन उठाएगा मैं कहा हूँ कि बहुत शांडार बकरे है बहुत जबर्दस्थ क्वालिटी के बखरे हैं इस देखें फ्रेंड्स लंबान देखें गलापटी देखें वाइट आईज में कि नाम करेंगे अग्रेशन किसी को गरम बखरे चाहिए तो गरम भी हैं यह आप लेके शौक करो बहुत खुब शूरती है यह दिखें एक रेड़न वाइट में एक और यह क्या डिटेल पर है यह चार दाथ बच्चा है 42 के करीब है 42 के करीब है चार दाथ बखरा है माशाला वाइट आज के अंदर अंडू है यह भी माशाला एक रेड़न आगरा खसी है बागी सब अंडू है जवर्दस्त बखरे थे बिल्खुश हो गया मेरा देखें और भी है नंबर देदो यह थे रमजान खान गुजर गुजर गोट फार्म से वीडियो देख रहे थे मैं कह रहा हूं बकरे एक एक नायाब है फटा फट कोल करो और बिनादिरी से ट्रांसपोर्ट कराओ शुक्रिया आप गया